हाय एवरीवन मैं हूं Aditya and welcome to our movie recommendations. आज मैं जिस मूवी की बात करने जा रहा हूं उसका नाम है life is beautiful. Life is beautiful 1997 में आई हुई एक Italian Movie है। इसको मैंने पहली बार आज से 8-10 साल पहले देखा था अपने भाई के साथ, और अभी जल्दी मैं इसे फिर से रिविजिट कर रहा था तो मुझे लगा कि मुझे इस मूवी के बारे में आप सभी से बात करनी चाहिए। मैं हमेशा से सुना करता था कि लोग मूवी देखते टाइम थोड़ा सा इमोशनल हो जाते हैं, रो देते हैं, स्टोरी को कनेक्ट वनेक्ट करने लगते हैं, तो मुझे इस बातें सुन के काफ़ी हंसी आती थी। पर ये वो मूवी थी जिसको देखने के बाद मेरे साथ पहली बार ऐसा हुआ और मैं मैं ये मूवी खुद देख रहा था और मेरे आंख में आंसू थे, और फिर मैंने साइड में देखा अपने भाई की तरफ तो वो भी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो रखा था। मूवी के डायरेक्टर हैं Roberto Benigni और रॉबर्टो ही इस मूवी के लीड एक्टर हैं। साथ के साथ उन्होंने इस मूवी को को राइट भी किया है। मूवी की बात करें तो मूवी बेस्ड है तीन लोगों की लाइफ पे। पहले हैं ग्यूडो खुद, यानी कि जो Roberto Benigni बने हुए हैं, उसके बाद उनकी वाइफ डोरा और फिर उनका एक बच्चा जिसका नाम है जोशुआ। तो मूवी की स्टार्टिंग होती है कि जो रॉबर्टो हैं, मतलब जो ग्यूडो हैं, वो इटली आते हैं काम की तलाश में और वो एक बुक स्टोर खोलना चाहते हैं। तो वहीं पे उन्हें डोरा मिलती है और धीरे धीरे डोरा जो भले ही बड़े समाज की रहती है पर फिर भी आपस में मिलते मिलते दोनों में प्यार हो जाता है, बाद में शादी हो जाती है। वो बाद में अपना एक बुक स्टोर भी खोल लेते हैं और उनको एक बच्चा भी होता है जिसका नाम वो रखते हैं जोशुआ। मूवी जो है वो वर्ल्ड वार सेकेंड के टाइम की दिखाई गई है और ख़ासतौर से उस टाइम की जब नाजी जर्मनी ने जो है वो नॉर्दर्न इटली पर कब्जा कर लिया था और कई सारे जूइश को, जितने भी ज़्यादातर जूइश थे उन सबको एक कंसंट्रेशन कैंप में भेज दिया था। तो जो ग्यूडो है अपना वो भी एक जूइश है और उसको उसके बेटे को वो लोग कंसंट्रेशन कैंप में भेज देते हैं। तो उसकी जो वाइफ है यानी जो डोरा है वो हालांकि जूइश नहीं रहती पर फिर भी वो भी बात करके उस ट्रेन में बैठ जाती है जिससे ग्यूडो को ले जा रहे हैं और वो भी कंसंट्रेशन कैंप में शामिल हो जाती है। जोशुआ जो कि ग्यूडो का बच्चा है उसे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। तो ग्यूडो उसके लिए एक बहुत ही इमेजिनरी कहानी बनाता है उस सराउंडिंग को लेकर के और वो पूरी कोशिश करता है कि उसका बेटा जो है बहुत ही ज़्यादा खुश रहे, मुस्कुराता रहे। और ये मूवी इसी पे बेस्ड है कि कैसे कंसंट्रेशन कैंप में रह, रहते हुए भी ग्यूडो जो है वो अपनी वाइफ के लिए और अपने बच्चे के लिए, ख़ासतौर से अपने बच्चे की लाइफ को अच्छा बनाने की कोशिश कर रहा है और हमेशा मुस्कुराता हुआ चल रहा है। ये मूवी लूजली एक बुक पर बेस्ड है जिसका नाम है in the end I beat Hitler और ख़ासतौर से बेनिनी के फादर पर भी बेस्ड है जो कि दो साल कंसंट्रेशन कैंप पर रह करके आए थे।
काफ़ी ज़्यादा इमोशनल मूवी है, काफ़ी ज़्यादा प्यारी मूवी है। Roberto Benigni को इस मूवी के लिए बेस्ट एक्टर का Oscar अवार्ड मिला था। वो पहले नॉन इंग्लिश एक्टर थे जिनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था। खासतौर से इस मूवी को भी बेस्ट foreign film का अवार्ड मिला था, साथ में इसके म्यूजिकल स्कोर के लिए भी इसे एक Oscar अवार्ड दिया गया था। काफ़ी ज़्यादा प्यारी मूवी है और अगर आपको World War 2 की स्टोरीज़ में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है या आप देखना चाहते हैं कि World War 2 की भी स्टोरी होने के बावजूद भी जब इतना ज़्यादा वायलेंस हो रहा था फिर भी कोई मूवी एक कॉमिक ड्रामा दिखाई गई उस टाइम की, तो इस मूवी को ज़रूर देखिएगा।